हेलो फ्रेंड्स, मैं नितेश कुमार आपका आपके ही YouTube channel INVEST FOREVER में आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूं। एक वीडियो आ चुकी है जहां पर यहां पर मार्केट में होगी तेजी, पर अभी गिरावट बाकी है। मेटल और IT में यहां पर गिरावट होती हुई दिखाई दे रही है और 50 Nifty 50 small cap mid cap जिस तरीके से यहाँ पर चलने चाहिए उसी तरीके से यहाँ पर चलते हुए नजर आ रहे हैं। पूरी वीडियो देख लीजिएगा, 16 मिनट में आपको सार पता चल जाएगी और किस तरीके से आपको पैसे कमाने हैं मार्केट में, आपको मूवमेंट कैसे पता करनी है वो यहाँ पर पता होती हुई नजर आएगी। सेक्टर रोटेशन क्या होता है उसी के हिसाब से यहाँ पर सेक्टर रोटेशन भी होता है, वो यहाँ देख लीजिएगा। इस पर्टिकुलर वीडियो में हम बात करने वाले INTRADAY क्या होता है सबसे पहले तो, और कुछ BREAKOUT STOCKS आपको दिए जाएंगे आज की डेट में यहाँ पर ब्रेकआउट होता हुआ नजर आ रहा है और अच्छे खासे तरीके से वो चीज भाग, भागती हुई नजर आएगी। कुछ एग्जाम्पल दूंगा क्योंकि INTRADAY जब हम कर रहे हैं तो स्टॉप लॉस तो लगाना है, बट कितने रुपए तक वो भाग सकता है, किसी प्राइस एक पर्टिकुलर stocks होता है तो उस स्टॉक में कितनी मूवमेंट आती है, कितनी मूवमेंट आ सकती है, उससे रिलेटेड बातें करेंगे। तो आइए वीडियो की तरफ आगे बढ़ते हैं, बट बिफोर the video में आगे बढ़े रिक्वेस्ट करूंगा आपके अपने चैनल INVEST FOREVER इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन, और जितना हो सके सीखने की कोशिश करें। बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करें। और, और यहाँ पर पर्टिकुलर नंबर्स दे रखे हैं, इन पर्टिकुलर नंबर पे आप हमें कांटेक्ट करके हमारी फाइनेंशियल सर्विस का लाभ उठा सकते हैं। और यहाँ पर बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, बट जितना हो सके सपोर्ट करने की कोशिश करिएगा, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें जितना हो सके इस हमारी वीडियोस को। तो आइए वीडियो की तरफ हम आगे बढ़ते हैं। तो हम सबसे पहले INTRADAY के बारे में जान लेते हैं, फिर उसके बाद ब्रेकआउट स्टॉक से रिलेटेड हम बातें करेंगे। तो INTRADAY होता क्या है? INTRADAY का सिंपल सा मीनिंग है, या तो हम बाइंग कर रहे हैं या सेलिंग कर रहे हैं, जो भी हम कर रहे हैं, शॉर्ट सेल कर रहे हैं या फिर हम बाइंग कर रहे हैं, वो सेम डे में होनी चाहिए। अगर आपने सवा नौ बजे जो ऑर्डर लगाया है वो तीन बज के पंद्रह मिनट तक आपको एग्जीक्यूट करना है। तीन बज के पंद्रह मिनट में आप एग्जीक्यूट नहीं करें, ऑटोमेटिकली एग्जीक्यूट कर देगा आपका जो ब्रोकर होगा, या फिर और उस पर पेनल्टी लगाएगा वो अलग है। तो यहाँ पर आपको पूरा एग्जीक्यूट कर देना है अगर आप INTRADAY यहाँ पर कर रहे हैं। अगर आप सीएनसी कर रहे हैं या फिर डिलीवरी बेसिस पर ले रहे हैं तो आपको चीजें डरने की जरूरत नहीं है। तो यहाँ पर डे ट्रेडिंग जिसे कहते हैं ना, एक दिन के अंदर अंदर लॉस में या फिर प्रॉफिट में आपने चीजें निकाली, ओके, वहां पर आपने या तो प्रॉफिट हो गया तो बेच दिया, या फिर लॉस हो गया तो स्टॉप लॉस लगा के यहाँ पर आपने एग्जिट कर लिया। तो स्टॉप लॉस लगाना बहुत जरूरी है INTRADAY में, अदरवाइज आपका लॉस कितना बढ़ जाएगा आपको पता नहीं चलेगी। तो नथिंग is permanent, okay, चाहे आ, हम कितनी भी बेहतरीन चीजें आपको बताते हो, बट इसका मतलब ये नहीं है कि वो केवल भागती हुई नजर आएगी, गिरती हुई नजर आएगी, क्योंकि मार्केट का काम हमेशा भागना ही नहीं है, भागने के बाद गिरना भी होता है। इस चीज को थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। तो हम इस पर्टिकुलर वीडियो में बात INTRADAY क्या होता है वो हमने बता दिया, बट एक चीज मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। देखिए, हमने आपको कुछ लेवल दिखाई दिए थे, ओके, हमने आपको टाटा कम्युनिकेशन बताया, टाटा कम्युनिकेशन जो हमने बताया, ओके, इस पर्टिकुलर लेवल पर यहाँ से ब्रेकआउट हुआ, ओके, इस ब्रेकआउट होने के बाद चीजें यहाँ पर गई चौदह सौ रुपए तक यहाँ पर चीजें जाती हुई दिखाई दी। और यहाँ पर अगर आप देखेंगे यहाँ पर ब्रेकआउट होने पर यहाँ पर जो ब्रेकआउट दिखा, दिखाई दे रहा था कि यहाँ पर इस पर्टिकुलर लेवल से चीजें निकल रही है, ब्रेकआउट हुई और ब्रेकआउट होके इस पर्टिकुलर लेवल जो ये पाइवट्स पॉइंट है यहाँ पर जाके चीजें नीचे आती हुई दिखाई दी। तो देखिए एक पर्टिकुलर stocks में एक मूवमेंट नाम की चीज होती है कि वो इतना ही मूवमेंट करेगा, ओके, भागने को वो अपर सर्किट में जा सकता है बीस परसेंट, अगर वो फ्यूचर एंड ऑप्शन का शेयर है तो वो उसका लेवल और बढ़ सकता है बीस से पच्चीस, पच्चीस से तीस परसेंट तक उसके लेवल बढ़ सकते हैं, अपर सर्किट और खोल दिया जाता है। बट एक पर्टिकुलर stocks में एक मूवमेंट नाम की चीज होती है, वो मूवमेंट वहां से निकल जाए, ओके, उस केसेस में या आपको यहाँ पर देखना है कि अगर प्राइस इतना बढ़ चुका है, ओके, और प्राइस इतना मूवमेंट दे चुका है तो आपको ज्यादा एफर्ट डालने की जरूरत नहीं है, आपको चीजें समझने की जरूरत है। आप यहाँ पर देखिए, यहाँ पर उस दिन यहाँ पर ये शेयर आपको दिया गया था तीन सौ, तेरह सौ बत्तीस से ये चौदह सौ रुपए तक गया। उसके बाद से यहाँ पर इसने जैसे कि हमने आपको बताया था उल्टा इस तरीके से हैमर बन जाता है, तो यहाँ पर अगर ब्रेक डाउन हो जाता है चीजें और नीचे आती है तो नीचे आती हुई दिखाई दी। यहाँ पर उल्टा हैमर बना था, अब आज के दिन में सीधा हैमर बना है, तो इससे रिलेटेड बातें करेंगे कि क्या क्या होता है, जो कि हमने लास्ट वीडियो में जब बनाया है तो इसमें बता दिया गया है एग्जैक्टली क्या करना है क्या नहीं करना है, बट स्टिल अभी बता देंगे। तो देखिए यहाँ पर देखेंगे तो लगभग इस पर्टिकुलर शेयर में कितने रुपए की मूवमेंट आई, सत्तर रुपए के आसपास की। ओके, इधर कितनी मूवमेंट आई यहाँ पर देखिए, इसका लो और हाई यहाँ पर दिखाई दे रहा है, तो एक एक कैंडल पे जा रहा हूँ तो तेरह सौ बाईस बत्तीस छब्बीस पर ये लो लगाया, हाई इसका था तेरह सौ पिछहत्तर, लगभग लगभग पचास रुपए की मूवमेंट यहाँ पर आती हुई दिखाई दी। यहाँ पर देखेंगे बारह सौ अस्सी से बारह सौ तेरह सौ तैतालीस, लगभग यहाँ पर साठ रुपए की, तो पचास से लेके या फिर और दस रुपए कम कर लेते, चालीस रुपए से लेके सत्तर रुपए तक की ये मूवमेंट दिखाता है। यहाँ पर अगर देखेंगे तो बारह सौ तिरपन से लेके तेरह सौ चौवालीस, तो कभी कभी सौ रुपए, तो मिनिमम चालीस रुपए से लेके सौ रुपए तक की मूवमेंट यहाँ पर दिखा देता है अगर ये शेयर जब चलना होता है। तो ये मूवमेंट नाम की चीज होती है, तो आप यहाँ पर जब चीजें भाग रही होती है, ओके, अप, अप ट्रेडिंग में, अप ट्रेंड में होती है, तो आपको चीजें समझने की जरूरत है कि इतना ही मूवमेंट आएगा, उसके बाद यहाँ पर चीजें गिरती हुई नजर आ सकती है। तो आपको उसी हिसाब से स्टॉप लॉस भी अपना कैरी करना पड़ता है। स्टॉप अगर कोई चीज बताई गई है तो इसका मतलब ये नहीं है कि चीजें भागती हुई नजर आएगी, भागने के बाद वो यहाँ पर गिर भी सकती है। तो अपने या तो जैसे ही भागना शुरू करें, एक ही ट्रेड लीजिए, छत्तीस ट्रेड लेने से कोई फायदा नहीं होता। एक ट्रेड आपने लिया तो यहाँ पर साथ साथ आपको अपना जो स्टॉप लॉस है वो भी ट्रेल करते रहना है, ताकि अगर चीजें नीचे आना शुरू हो तो आप वहां से एग्जिट कर ले, चाहे आप नो, नो लॉस नो प्रॉफिट पे एग्जिट करें, या दस रुपए के प्रॉफिट पे एग्जिट करें, या बीस रुपए के प्रॉफिट पे एग्जिट करें, या दस रुपए के लॉस पे यहाँ पर प्रॉफिट बुक करें। तो यहाँ पर चीजें समझने की जरूरत है। तो ट्रेलिंग स्टॉप लॉस मतलब अपने स्टॉप लॉस को भी उसी तरीके से आगे बढ़ाते रहना है।
तो यहाँ पर चीजें समझ में आती हुई आपको फिर दिखाई देगी। तो यहाँ पर जब अच्छी खासी रैली हो गई थी तो उस तरह या तो आपको एग्जिट कर देना चाहिए था, अगर आप यहाँ पर एग्जिट नहीं कर पाते तो यहाँ पर उसी हिसाब से आपको यहाँ पर चलना चाहिए था। ये तो ये चीजें यहाँ पर समझने की कोशिश करें। इसके अलावा मैं आपको यहाँ पर इंडियन मेटल आपको दिया गया था। इंडियन मेटल में क्या हुआ था, इंडियन मेटल भी इसी तरीके से यहाँ पर दो दिन से दे रखा है। यहाँ से देखिए, यहाँ से चीजें भागती हुई दिखाई दी, यहाँ से ब्रेकआउट होता हुआ दिखाई दिया था। ओके, फिर यहाँ पर चीजें, यहाँ पर ब्रेकआउट हुआ। आज के दिन भी यहाँ पर देखिए एक लॉन्ग टर्म का ब्रेकआउट था, वो भी यहाँ पर ब्रेकआउट होता हुआ दिखाई दिया। यहाँ पर देखेंगे आप तो आपको समझ में आएगा, ये ब्रेकआउट यहाँ से होता हुआ दिखाई दिया, इस लेवल पे गया, बट ये जो ब्रेकआउट था ये ऊपर जाने के बाद नीचे आता हुआ दिखाई दिया। इसने जो मूवमेंट थी इस पर्टिकुलर शेयर की लगभग बीस से तीस रुपए तक की यहाँ पर मूवमेंट ये पर्टिकुलर स्टॉक दिखाता है। तो चीजें ऊपर जरूर गई, याद रखिए ऊपर गई, बट ऊपर आने के बाद या तो आपको स्टॉप लॉस ट्रेल करना चाहिए था या फिर यहाँ पर से आपको एग्जिट कर लेनी चाहिए थी सिंपल। और आपको स्टॉप लॉस नॉर्मल क्या लगाना चाहिए था, जो इसका प्रीवियस यहाँ पर था, पर यहाँ पर जो क्लोज था चार सौ इक्यानवे के आसपास का, जहाँ से यहाँ पर ये ब्रेकआउट भी हुआ था, इसी लेवल पे आपको स्टॉप लॉस लगाना चाहिए था। और चीजें अब नीचे आ गई है। तो यहाँ पर नीचे आने का रीजन सबसे पहले यहाँ पर यहाँ पर कमी थी, निफ्टी मेटल यहाँ पर थोड़ा सा कमजोर होता हुआ दिखाई दिया था, तो मेटल के सारे stocks यहाँ पर नीचे आए। अभी भी ये stocks, इसका मतलब ये नहीं है, देखिए ये कैंडल बनती है तो मैं हमेशा बताता हूँ कि यहाँ पर बेचने का संकेत होता है, तो इसका मतलब ये नहीं है सीधे यहाँ पर लगातार गिरावट होती रहेगी। हो सकता है कि कल की डेट में ऊपर खुले तो आपको एग्जिट का मौका मिल जाएगा, तो आप एग्जिट भी कर सकते हैं। बट इसे अब रियल तेजी होने के लिए इसका खुद का लेवल जो आज का हाई है पाँच सौ तेरह, पाँच सौ तेरह को ये क्रॉस करता है, तब तक ये यहाँ पर भागता हुआ दिखाई नहीं दे रहा। बट यहाँ पर गिरावट होती हुई दिखाई दे रही है। क्यों गिरावट होती हुई दिखाई दे रही है? जो इसका आर एस आई है, ओके, आरएसआई यहाँ पर दिखा रहा है कि आरएसआई यहाँ पर धीरे धीरे कमजोर होता हुआ दिखाई दे रहा है। तो जब आरएसआई यहाँ पर कमजोर होता हुआ दिखाई देता है तो सिंपल सी बात है गिरती हुई। अगर ये आरएसआई यहाँ पर पचहत्तर और अस्सी के आसपास होता तो मैं यहाँ पर कह सकता था कि चीजें और ऊपर जाती हुई दिखाई दे रही है। तो निफ्टी मेटल में अगर यहाँ पर आपके प्राइस के आसपास आता है तो आप यहाँ पर एग्जिट कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि चीजें यहाँ पर या तो यहाँ तक ही जाके रुक सकती है, ओके, यहाँ पर जाके फिर ऊपर जा सकती है, या फिर और भी नीचे आ सकती है, पाँच चार सौ चौंतीस रुपए भी आ सकती है और चार सौ आठ रुपए भी, भी आ सकते हैं। ये यहाँ पर बेहतरीन सपोर्ट यहाँ पर नजर आते हैं। तो अगर आप सौ रुपए की गिरावट देख सकते हैं तो यहाँ पर बने रहे, अगर नहीं देख सकते तो सिंपल सी बात है अभी रिजल्ट आ रहे हैं, ओके, रिजल्ट आने दीजिए और ये पाँच सौ तेरह का लेवल है इसे क्रॉस होने दीजिए और रिजल्ट अच्छे आते हैं तब एंट्री यहाँ पर नीचे के लेवल से ले सकते हैं। अदरवाइज कल या परसों आज जब मार्केट खुलेगी कल की डेट में तो यहाँ पर चीजें यहाँ पर आती हुई दिखाई देगी, तो आप यहाँ पर से एग्जिट कर सकते हैं, क्योंकि जब तक ये पाँच सौ तेरह का लेवल नहीं निकालेगा तब तक यहाँ पर कोई भी बड़ी तेजी नहीं हो सकती। तो INTRADAY कर रहे हैं तो stop loss as well as यहाँ पर प्राइस का मूवमेंट जरूर देखिए, क्योंकि आज के दिन में यहाँ पर ये शेयर जब यहाँ पर ओपन हुआ था, ओके, यहाँ पर पाँच सौ चार पे यहाँ पर ऊपर की तरफ ओपन हुआ, पाँच सौ तेरह पे जाके गिरने लग गया था, तो आपको अपने यहाँ स्टॉप लॉस यहाँ पर ट्रिगर होता हुआ नजर आता, तो स्टॉप लॉस से आप एग्जिट कर सकते थे। तो यहाँ पर कुछ पर्टिकुलर BREAKOUT STOCK से रिलेटेड बातें करेंगे तो उनकी तरफ आप ध्यान दीजिए।
सबसे पहले हमने जैसे कि टाटा कम्युनिकेशन बताया था, टाटा कम्युनिकेशन में एक हैमर पैटर्न बनता हुआ दिखाई दिया है। बट हैमर पैटर्न का मतलब क्या होता है, यहाँ पर अगर आप देखेंगे एक हैमर बनता हुआ दिखाई दे रहा है। मैं आपको थोड़ा सा यहाँ पर ले जा रहा हूँ, देखिए यहाँ पर आज की डेट में ये हैमर बना है। ओके, ये हैमर बनता हुआ दिखाई दे रहा है। अगर इसका हाई जो आज की डेट में है तेरह सौ तैंतालीस, अगर इसे यहाँ पर क्रॉस करता है कल की डेट में, ओके, तो यहाँ पर तेजी होगी जो इसे यहाँ तक लगभग चार सौ रुपए तक लेके जा सकती है। और यहाँ पर असली तेजी होने के लिए यही लेवल जो इसका चार सौ का लेवल था, ये अगर क्रॉस करता है तो ही यहाँ पर तेजी होगी, अदरवाइज यहाँ पर कंसोलिडेट और चीजें यहाँ पर नीचे गिर के यहाँ पर थोड़ी सी और गिर सकती है सौ रुपए के आसपास, और सौ रुपए के आसपास यहाँ पर अच्छा खासा सपोर्ट नजर आता है। तो यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान दीजिए टाटा कम्युनिकेशन में। इसके अलावा एक और पर्टिकुलर स्टॉक से रिलेटेड बातें करेंगे जिसका नाम है यहाँ पर RITES. ओके, इस पर्टिकुलर stocks की तरफ भी यहाँ पर ध्यान दीजिए। ये stocks भी यहाँ पर ब्रेकआउट पे खड़ा हुआ है। यहाँ पर देखिए इसने आज की डेट में ब्रेकआउट दिया, चीजें अगेन नीचे आती हुई दिखाई दी। और जब भी इस तरीके की चीजें बनती है तो चीजें मोस्टली यहाँ पर नीचे गिरती हुई नजर आती है। बट इसे असली तेजी होने के लिए अगेन यहाँ पर इसका जो ये लेवल है, ओके, जब तक ये इस पर्टिकुलर लेवल को नहीं निकालेगा, दो सौ छियासी, दो सौ सत्तासी को क्रॉस नहीं करेगा, तब तक तेजी नहीं होने वाली। और दो सौ छियासी, तिरासी को क्रॉस किया तो सीधे तीन सौ रुपए तक चीजें जाएगी, और तीन सौ रुपए वाले को क्रॉस किया तो यहाँ तक भी चीजें जा सकती है। तो यहाँ पर रैलीज इंडिया यहाँ पर अच्छा खासा, सॉरी RITES यहाँ पर अच्छा खासा काम करके यहाँ पर दिखा सकता है। तो इस पर्टिकुलर शेयर की तरफ आपको यहाँ पर ध्यान देना है। ओके, इसके अलावा हम बात करते हैं और भी stocks की जो कि है LGBB। ओके, LGBB मैंने आपको नीचे के लेवल से यहाँ पर खरीदवा रखा है। ओके, अगर कोई हमारे वीडियोस देखता होगा तो एक बेहतरीन तेजी ऑलरेडी इस पर्टिकुलर stocks में हो गई है। बट इसके जब रिजल्ट आते हैं तो अपने हमेशा ये रिजल्ट से यहाँ पर चौंका देता है। अगेन आज की डेट में एक हैमर बनाया है इसने। ओके, और यहाँ पर आज का हाई छह सौ पच्चीस को अगर ये छह सौ छब्बीस को क्रॉस करता है, याद रखिए एक इसमें तेजी होती हुई दिखाई देगी जो इसे शायद छह सौ उनचास और छह सौ उनचास को भी अगर क्रॉस कर देता है तो सीधे सात सौ जो इसका ऑल टाइम हाई है वहां तक इसे ले जा सकती है। बीस परसेंट इक्कीस परसेंट की तेजी यहाँ पर साफ दिखाई देती है। बट ऑटो इंडेक्स कमजोर है तो शायद यहाँ पर ये कंसोलिडेट करे या नीचे गिरता हुआ भी दिखाई दे सकता है। तो आपको स्टॉप लॉस भी साथ में लगाना है और साथ साथ आपको इसी तरीके से काम भी करते हुए दिखाई देना है। तो आपको यहाँ पर एग्जिट नहीं कर सकते। बट चीजें जब नीचे आती है तो मैंने आपको इस वीडियो में बताया कि किस तरीके से यहाँ पर रिजल्ट आने के बाद वेट करके आप लास्ट के एक महीने में अच्छा खासा पैसा कमा सकते हैं। बस वेट करने की जरूरत होती है। तो अगर आप वेट कर सकते हैं, अगर कीड़ा नहीं है यहाँ पर डेली ट्रेडिंग करने का, तो सिंपल सी बात है, थोड़े बहुत टाइम में ही लास्ट के रिजल्ट के एक महीने पहले से खरीदना शुरू करें और जब यहाँ पर चीजें ऊपर चली जाए तो बेचना शुरू करें तो अच्छा खासा पैसा बन सकता है। इस चीज को याद रखिए। इसके अलावा एक और स्टॉक TCNS, TCNS से रिलेटेड हमने यहाँ पर वीडियो बनाई थी आपको जब ये नीचे था। इसके बाद बीस परसेंट के रिटर्न हमें मिल गए थे, हम यहाँ पर एग्जिट हो गई, चीजें नीचे आई थी। अगेन यहाँ पर इसने आज ब्रेकआउट दिया है।
बट ब्रेकआउट देखिए यहाँ पर नीचे गिर गया है। अगेन ये अपना आज का लेवल 875 जो इसने आज हाई बनाया था 875 को यहाँ पर क्रॉस करता है तो चीजें ऊपर जाती हुई दिखाई दे सकती है। और यहाँ पर कल की डेट में मुझे चीजें ऊपर जाती हुई दिखाई दे सकती है। इसका आरएसआई मुझे बता रहा है कि यहाँ पर चीजें ऊपर जाती हुई दिखाई दे सकती है और इसके ऑल टाइम हाई जो ये था वो यहाँ पर आपका अचीव हो सकता है। तो यहाँ पर TCNS की तरफ भी आप ध्यान दे सकते हैं। इसके राम इसके अलावा एक और पर्टिकुलर स्टॉक है जिसका नाम है SIYARAM SILK. SIYARAM SILK की तरफ भी ध्यान दीजिए। इसने भी आज की डेट में सारे stocks ऊपर गए, ऊपर जाके यहाँ पर नीचे आते हुए दिखाई दिए है, जस्ट because of गिरावट कह लीजिए या जो भी आपको कहना है। तो यहाँ पर अगेन इसे यहाँ पर ऊपर जाने के लिए 700 का लेवल निकालना जरूरी है। 700 का लेवल निकाला तो यहाँ पर चीजें ऊपर जाती हुई दिखाई दे सकती है। तो शायद यहाँ पर कल की डेट में एक तेजी हो सकती है। क्यों? क्योंकि इसका जो आरएसआई है बहुत अच्छा खासा दिखा रहा है और यहाँ पर और ऊपर की तरफ यहाँ पर एक रैली हो सकती है, बट यहाँ पर कॉशियस भी रहना है क्योंकि आरएसआई इतना हो गया कि यहाँ पर कभी भी गिरावट भी साथ में आ सकती है। तो यहाँ पर आपको ध्यान देना है। इसके अलावा एक पर्टिकुलर stocks वरुण बेवरेजेस, तो यहाँ पर आप देखेंगे सीधे अप ट्रेंड में यहाँ पर चीजें दिखाई दे रही है। ओके, यहाँ पर एक ट्रायंगल पैटर्न भी बनता हुआ नजर आ रहा है और ये अपना अगर ये आज का हाई था नाइन सौ नौ सौ पचानवे रुपए के आसपास, ये अगर क्रॉस करता है तो सीधे यहाँ पर ये अपने ऑल टाइम हाई की तरफ यहाँ पर जाता हुआ दिखाई देगा, जो कि एक हजार सत्रह के आसपास है। और एक हजार सत्रह को भी अगर ये क्रॉस कर देता है तो एक रैली होती हुई दिखाई दे सकती है। तो अप ट्रेंड यहाँ पर दिखाई दे रहा है। यहाँ पर देखिए सीधे अप ट्रेंड यहाँ पर दिखाई दे रही है चीजें, तो चीजें ऊपर जाती हुई दिखाई देती हुई नजर आ रही है। इस पर्टिकुलर stocks की तरफ भी आप ध्यान दीजिए। इसके अलावा एक और stocks है छोटा सा, उसके रिलेटेड भी हम बात कर लेते हैं जिसका नाम है LAXMI COTSPIN. लक्ष्मी LAXMI COTSPIN की बात करें तो यहाँ पर आरएसआई बता रही है कि कल एक यहाँ पर देखिए आज 20% भागा है। इससे पहले कि अगर हम बात करें तो ये 20% भागा था और कल की डेट में भी शायद ये 20% भाग के यहाँ पर ब्रेकआउट दे सकता है, तो इसकी तरफ भी आप ध्यान दीजिए। ओके, और यहाँ पर जो ब्रेकआउट का लेवल है पैंतीस रुपए, पैंतीस रुपए को निकाल लेता है तो अच्छा खासा और भी यहाँ पर भागता हुआ दिखाई दे रहा है। आरएसआई बता रही है कि यहाँ पर चीजें और ऊपर जाती हुई दिखाई दे रही है इस पर्टिकुलर stocks में। काफी बेहतरीन स्टॉक यहाँ पर नजर आता है रिजल्ट वाइज भी, तो इस पर्टिकुलर stocks की तरफ भी आपको ध्यान देना है। इसके अलावा एक और स्टॉक से रिलेटेड बातें करेंगे, TINPLATE. TINPLATE एक बेहतरीन रिजल्ट यहाँ पर आते हुए दिखाई दिया है इस कंपनी की, बट यहाँ पर गिरावट होती हुई भी दिखाई दी है। अगर ये आज चार सौ बयालीस रुपए का लेवल यहाँ पर क्रॉस करता है, याद रखिए ये लेवल है 442 को क्रॉस करता है तो एक तेजी होती हुई दिखाई देती है, बट यहाँ पर अभी एंट्री लेने की जरूरत मत करिए। ओके, भागने को ये यहाँ पर लगभग सौ रुपए भाग सकता है कभी भी, बट अगर यहाँ पर गिरावट होती है और उस केस में यहाँ पर एंट्री लेते हैं और, और वेट करेंगे तो अच्छा खासा पैसा बनता हुआ दिखाई देगा, वो भी कम रिस्क के साथ। तो यहाँ पर इस पर्टिकुलर stocks की तरफ भी ध्यान दीजिए। इसके अलावा यहाँ पर एक और पर्टिकुलर stocks है, यहाँ पर एक मिनट दीजिए, एडोर वेल्डिंग।
हम्म, ये रहा, सॉरी, तो एडोर वेल्डिंग ये पर्टिकुलर स्टॉक आज भागते हुए दिखाई दिया, उसके बाद गिरावट होती हुई दिखाई दी। इसमें भी एक तेजी हो सकती है, यहाँ पर ध्यान रखिएगा। अगर ये अपना इस लेवल को यहाँ पर असली तेजी के लिए सात सौ सैंतीस इस लेवल को निकालता है तो एक अच्छी खासी तेजी होगी, बट अदरवाइज ये यहाँ पर छह सौ पचानवे का लेवल भी निकालता है तो भी एक अच्छी खासी तेजी होगी जो यहाँ पर इसे यहाँ पर लेते हुए जा सकती है। तो इस पर्टिकुलर कंपनी की तरफ भी आपको ध्यान में देना है। तो ये कुछ पर्टिकुलर stocks थे जहां पर आप अगर ध्यान देते हैं तो अच्छा खासा पैसा यहाँ पर आपको बनता हुआ नजर आएगा। बट बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है। अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है और जितना हो सके सीखने की कोशिश करना है। अगर सीखेंगे तो पैसा फ्यूचर में डेफिनेटली बनता हुआ नजर आएगा और किसी की हेल्प के बिना बनता हुआ नजर आएगा। ये पर्टिकुलर वीडियोज हैं, इन वीडियोज को भी जाके देखिए, क्योंकि हर एक वीडियो में कुछ ना कुछ कहानी छुपी हुई है, कुछ ना कुछ नॉलेज छुपी हुई है। और ये पर्टिकुलर नंबर यहाँ पर आप हमें कॉन्टेक्ट कर सकते हो। Thank you so much, God bless.